नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट अपडेट चैनल में आप सभी प्यारे दोस्तों का मैं दिल से स्वागत करता हूँ। यदि आपके पास अभी भी पारस है, यानी कि आपके पोर्टफोलियो में अभी भी पारस है, तो ये वीडियो आपके लिए ही है दोस्तों, तो बने रहिए पूरे वीडियो में। और इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट भी करना चाहता हूँ, यदि आप पहली बार हमारे चैनल पे विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि Paras Defence जब से लिस्ट हुआ है तब से लेकर आज तक हमने जो बताया है वैसा ही हुआ है। हमारा ये वीडियो Paras Defence के बारे में आपकी स्टडी को मजबूत बनाने के लिए है। इस वीडियो में हम बात करेंगे Paras Defence के बारे में कल की स्ट्रेटेजी कौन सी रहने वाली है। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले दोस्तों हम बताना चाहते हैं कि कल हमने एक वीडियो पेश किया था Paras Defence के बारे में और बताया था कि Paras Defence पूरे वीक के लिए प्लस में रहेगा और इसी वीक में हमें पारस की अपर सर्किट देखने को मिल सकती है। उस हिसाब से हमारी स्ट्रेटेजी काम कर गई दोस्तों, हमने जो बताया था वैसा ही हुआ। Paras Defence सेवन परसेंटेज के हिसाब से आज प्लस में रहा और अपर सर्किट के करीब ही रहा। आज पूरे दिन की वॉल्यूम काफ़ी ही ज़्यादा बेहतरीन साबित हुई। हमने जो स्ट्रेटेजी में बताया था कल के वीडियो में वैसा ही आज पारस ने परफॉर्मेंस किया और ट्रेडिंग करता हमें देखने को मिला। पूरे दिन के ट्रेडिंग में एक बार एट परसेंटेज के हिसाब से भी प्लस में जा चुका था और अपर सर्किट लगते लगते रह गए। लेकिन जब अब कल बजट पेश होने वाला है तो तब दोस्तों उसमें जिस तरह से संरक्षण क्षेत्र में प्रावधान होने वाला है उस हिसाब से आने वाले पाँच दिनों में से एक दिन में Paras Defence में हमें अपर सर्किट देखने को मिलेगी। ये बात हंड्रेड परसेंट श्योर मानी जा रही है। किसी भी कंट्री के लिए सबसे बड़ा अहम मुद्दा होता है तो वो है संरक्षण, और उस हिसाब से कल के बजट में सबसे ज़्यादा प्रावधान संरक्षण क्षेत्र को ही मिलने वाला है। उस हिसाब से डिफेंस सेक्टर में जितनी भी कंपनियां काम कर रही है उसका सीधा असर उसके कल की शेयर की मार्केट की ट्रेडिंग में हमें देखने को मिल सकता है। अब बात करते हैं कि कल पारस के बारे में हमें कौन सी स्ट्रेटेजी से चलना चाहिए। तो यदि आपने Paras Defence में एंट्री नहीं की है तो दोस्तों पूरे वीक के लिए पारस प्लस में रहेगा, ये बात आप लिख के रख लीजिए। इसीलिए प्री ओपनिंग सेशन में ही पारस में एंट्री करने के लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है और पूरे दिन के लिए पारस प्लस में रहेगा। और यदि आपके पोर्टफोलियो में अभी भी पारस है तो वन मंथ के लिए बेचने की गलती बिल्कुल ना करें, क्योंकि जिस तरह से पिछले वन मंथ में पारस ने जिस तरह से करेक्शन दिखाया है, अब पारस यहाँ से रॉकेट की तरह भागेगा, ये बात हंड्रेड परसेंट आप लिख के रख लीजिए। हम हमारे वीडियो में उसी स्टॉक के बारे में सजेशन देते हैं जिसमें हमारा इन्वेस्टमेंट होता है। हमारी टीम के काफ़ी ही मेंबर ने Paras Defence में अच्छा इन्वेस्टमेंट किया है दोस्तों, और हम दो साल के लिए पारस को होल्ड में रखने वाले हैं। ये हमारी स्ट्रेटेजी है। तो उस हिसाब से यदि आपने भी लॉन्ग टाइम के लिए पारस में इन्वेस्टमेंट किया है तो यही ट्रू इन्वेस्टमेंट ही कहलाएगी।
और बात करें दो साल के टारगेट के बारे में तो दो साल के बाद Paras Defence में यदि आपने इन्वेस्टमेंट किया है और दो साल के लिए आप होल्ड करना चाहते हैं तो मिनिमम 2000 के लेवल को बीट कर ही लेगा। ये 100 परसेंट श्योर हमारी टीम का रिसर्च बता रहा है। और हम और हमारी टीम के सभी मेंबर्स Paras Defence में जो इन्वेस्टमेंट किया है वो टू ईयर के लिए लॉक इन पीरियड में लॉक कर दिया गया है। यही थी आज की Paras Defence के बारे में हमारी डिबेट। ऐसे ही इंटरेस्टिंग डिबेट के लिए दोस्तों हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक तो बनता ही है। अब मिलेंगे कल के वीडियो में बजट पेश होने के बाद Paras Defence में हमारी स्ट्रेटेजी कौन सी रहने वाली है उस पर बात करेंगे कल रात के नौ बजे पेश होने वाले वीडियो में। वो वीडियो आपको कभी मिस नहीं करना चाहिए, इसलिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, हमारा वीडियो आप तक पहुंच जाएगा। तब तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। Thank you so much. जय हिंद।